हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं Rajasthan University की 3rd cut off list के बारे में कि Rajasthan University की 3rd cut off कब जारी होगी और इसके अलावा क्या फोर्थ कट ऑफ भी जारी होगी। दूसरी बात यह भी कि अगर 3rd cut off जारी होगी तो उनको फीस जमा करवाने का मौका कब मिलेगा, और जो बच्चे 2nd cut off में सेलेक्ट हुए हैं या जो फर्स्ट कट ऑफ में सेलेक्ट हुए थे उनमें से बहुत सारे बच्चे फीस जमा करवाने से वंचित रह गए थे। जिनका फर्स्ट कट ऑफ में नंबर आया था वो बच्चे भी फीस जमा करवाने से वंचित रह गए थे। तो क्या उनको दोबारा मौका मिलेगा क्या फीस जमा करवाने का? इस मुद्दे पर भी अपन आज बात करेंगे। बहुत ही बड़ा अपडेट आया है Rajasthan University से, तो इसलिए जिन बच्चों की फीस जमा करवाने से जो पहले वंचित रह गए थे या जिनका 2nd cut off में नंबर नहीं आया है, उन बच्चों के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यानपूर्वक हर एक जानकारी को समझें। तो देखिएगा दोस्तों, ये ऑफिशियल वेबसाइट है Rajasthan University की और इसी Rajasthan University के संघटक कॉलेज है Maharaja college, Maharani college और Rajasthan college of commerce and Rajasthan college of arts. आप इसमें अगर नीचे आते हैं तो आपको एक यहाँ पे नोटिस दिखाई दे रहा है। देखिए आप यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, द्वितीय मेरिट लिस्ट के विद्यार्थियों को फीस जमा करवाने के लिए 14/9/2021 से 18/9/2021 तक का समय दिया जाता है। तो इसका मतलब इन्हें 18/9/2021 तक का समय दिया गया था, लेकिन कुछ बच्चे 2nd cut off की फीस जमा करवाने की जो लास्ट डेट थी, इस लास्ट डेट तक फीस जमा नहीं करवा पाए, और कुछ फर्स्ट कट ऑफ में जिन बच्चों का नंबर आया था वो भी समय पर क्या जमा नहीं करवा पाए, फीस जमा नहीं करवा पाए। तो अब क्या उनको मौका मिल सकता है क्या? ये आज की बड़ी बात है। और 3rd cut off कब जारी होगी? तो देखिए बहुत ही बड़ा अपडेट, अपडेट आया है दोस्तों, और देखिएगा इस आप नोटिस को देखिए, आपको सब कुछ पता चल जाएगा क्या लिखा है इस नोटिस में। देखिए आप इस नोटिस के अंदर, नोटिस में ये जानकारी है स्पष्ट रूप से कि राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर प्रवेश और पुनः प्रवेश संबंधी सूचना। और इस सूचना में आप देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो प्रवेश संबंधी सूचना है इसके अंदर सबसे पहले मैं पहले बिंदु पे आना चाहता हूँ। तीन चार बड़े अपडेट है जो आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों। जितने भी सदस्य लाइव जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप इस लिंक को अधिक से अधिक ग्रुपों में शेयर करें और Vijay Education and News के टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें ताकि आपको समय-समय पर इस प्रकार की अपडेट और नोटिस मिलते रहें। तो देखिएगा सबसे पहले पॉइंट पे आते हैं हम। सबसे पहला पॉइंट क्या है देखिए, दूसरी मेरिट लिस्ट के लिए फीस जमा करवाने की जो डेट दी गई थी वो दी गई थी 17 से लेकर के चौदह से लेकर के अठारह सितंबर। साथ ही साथ 21 से 23 सितंबर 2021 को जितने भी Rajasthan University के कॉलेजों के प्राचार्य हैं उनको जो है ये सूचित किया है Rajasthan University ने कि आपके कॉलेज के अंदर कितनी सीटें भरी जा चुकी है और कितनी सीटों पर बच्चों ने फ़ीस जमा नहीं करवाई है। इसका पूरा रिकॉर्ड, इसका पूरा रिकॉर्ड 21 तारीख से लेकर के और 23 तारीख तक इकट्ठा किया जाएगा। मतलब जितने भी कॉलेज है Rajasthan University के, वो पहले अब ये काउंसलिंग करेंगे अपने आप में कि कितने बच्चों ने फीस जमा नहीं करवाई है पहली कट ऑफ वाली, और कितने बच्चों ने फीस जमा नहीं करवाई है जिनका नंबर आया है सेकंड कट ऑफ में। ठीक है, इसके बाद में इसका पूरा एक डेटा बनाया जाएगा और उन बच्चों को जो फीस जमा कराने से वंचित रह गए हैं उनको 27 से लेकर के 28 सितंबर 2021 तक दो दिनों का मौका दिया जाएगा कि भाई आप अगर फीस जमा करवा करके अब अगर काउंसलिंग कराना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। देखो बहुत ही बड़ी न्यूज़ है अपने आप में। कुछ बच्चे पीछे रह गए थे या तो किसी का कोई डॉक्यूमेंट कम था और वो बना नहीं होगा, तो अब उन बच्चों को मौका दे रहा है राजस्थान विश्वविद्यालय 27 और 28 सितंबर को। ठीक है, अब पहले मौका किसको मिलेगा? जो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट वाले हैं उनको मिलेगा, और बाद में किसको मिलेगा? सेकंड कट ऑफ लिस्ट वालों को। तो इस तरह से 27 तारीख और 28 सितंबर को बच्चों को फीस जमा करवाने का एक और मौका मिलेगा। ठीक बात। अब 27 28 को जो बच्चे फीस जमा नहीं करवा करवाएंगे तो यूनिवर्सिटी को पता चल जाएगा कि अब हमारी इतनी इतनी सीट क्या है, खाली है। तो इसलिए जितनी भी खाली सीट होगी उन रिक्त सीटों के लिए तीसरी कट ऑफ लिस्ट निकलेगी, और वो कब निकलेगी? एक अक्टूबर 2021 को। बहुत ही बड़ी न्यूज़ है अपने आप में। 3rd cut off list कब जारी हो रही है दोस्तों? तो जो RU की 3rd cut off है वो जारी होगी एक अक्टूबर को। बहुत से बच्चे मेरे से ये पूछ रहे थे कि सर तीसरी कट ऑफ कब जारी होगी, तो ये न्यूज़ है आपके सामने, तीसरी कट ऑफ जारी होगी एक अक्टूबर को। तो इतना टाइम क्यों ले रहा है भाई यूनिवर्सिटी? इतना टाइम इसलिए ले रहा है क्योंकि पहले 27 तारीख और 28 तारीख को पीछे रह चुके जो बच्चे हैं उनको दोबारा मौका देगा फीस जमा करवाने का। ठीक बात है, अगले पॉइंट पे आइएगा। और हाँ, जो तीसरी कट ऑफ निकलेगी तो उन बच्चों को भी फीस जमा करवाने के लिए टाइम मिलेगा 4 से 6 अक्टूबर का। तीसरी कट ऑफ जारी कब हो जाएगी? एक अक्टूबर को। और जो भी बच्चे मेरिट में आएंगे उनको 4, 5 और 6 तीन दिनों का मौका दिया जाएगा। ठीक बात। तो क्या चौथी कट ऑफ भी आएगी? चौथी कट ऑफ के आने की संभावना पचास परसेंटेज से भी कम है। क्यों भाई? क्योंकि लगभग लगभग सीटें फर्स्ट और सेकंड कट ऑफ से भरी जा चुकी है। अब जिन बच्चों ने सेकंड कट ऑफ वालों ने फीस जमा नहीं कराई है या जो एडमिशन लेना नहीं चाहेंगे, तो वो जो खाली सीट है उनके लिए तीसरी कट ऑफ आ रही है। लेकिन चौथी कट ऑफ के जारी होने की संभावना बहुत कम है, फिर भी अगर जारी हुई भी तो बहुत ही कम बच्चे उसमें शामिल होंगे। ठीक बात। अब तीसरे अपडेट के बारे में देखो आप, यूनिवर्सिटी का तीसरा अपडेट क्या है। यूनिवर्सिटी का जो तीसरा अपडेट है वो है कि स्पोर्ट्स वेटेज कोविड को देखते हुए जिन विद्यार्थियों ने 2021-22 में बारहवीं कक्षा पास की है, ऐसे विद्यार्थियों को दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस में बारहवीं की है, उन बच्चों को 21-22 में प्रवेश तो मिला ही है, लेकिन प्रवेश के अंदर स्पोर्ट्स का वेटेज दिया गया है। लेकिन इस वेटेज का जो सर्टिफिकेट है दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। वो सर्टिफिकेट होना चाहिए 2018-19 का या 19-20 का या 20-21 का। बात समझ रहे होंगे। यदि किसी के पास स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है, मान लो 2015-16 का, तो फिर उन बच्चों को स्पोर्ट्स वेटेज नहीं मिलेगा। कहने का मतलब यह है, ठीक है ना। आपने देखा होगा ना, कुछ बच्चों के परसेंटेज आपने देखे होंगे 103 परसेंटेज, 101 परसेंटेज। तो ये उन इतने परसेंटेज बढ़ने का कारण क्या था? ये स्पोर्ट्स वेटेज था, ठीक है। फिर अगले पॉइंट पे आ जाओ आप। अगला और सबसे लास्ट अपडेट है ये RU का कि विश्वविद्यालय के सभी संघटक महाविद्यालय के प्राचार्यों से निवेदन है कि नॉन कॉलेज के रूप में जो विद्यार्थी प्रथम वर्ष में उत्तीर्ण हुए हैं उनको द्वितीय वर्ष की प्रवेश संबंधी निर्णय बारहवीं के कक्षा के प्राप्तांक के आधार पर और प्रवेश संबंधी रिक्त सीट होने पर निर्णय लेते हुए केंद्रीय प्रवेश समिति के अनुमोदन प्राप्त कर प्रवेश संबंधी कार्रवाई की जाएगी। मतलब यह है कि जो बच्चे बीए या बीएससी सेकेंड ईयर कर रहे हैं, मैं सॉरी, जो बीए और बीएससी फर्स्ट ईयर कर चुके हैं और जिनकी परीक्षा नहीं हुई है, तो उनको बारहवीं के नंबरों के आधार पर प्रमोट करना है और सीधा किस में ले लेना है, जो है सेकेंड ईयर में लेना है। लेकिन इसका निर्णय कौन करेंगे? जो प्राचार्य होंगे संघटक कॉलेजों के, वो करेंगे। तो अब ये RU के चार बड़े अपडेट है जो मैंने आपको बताए हैं और ये अपडेट अपने आप में बहुत अहम है, बहुत बड़े हैं, ठीक है ना। तो इसलिए दोस्तों इस बात को आप अच्छी तरह से ध्यान में रखें। अब एक Re-admission का अपडेट भी आया है, वो भी आप देख लीजिएगा। Re-admission में क्या लिखा है इन्होंने, विश्वविद्यालय के सभी संघटक महाविद्यालयों के प्राचार्यों से निवेदन है कि प्रथम और द्वितीय वर्ष, द्वितीय से तृतीय वर्ष के नियमित छात्र छात्राओं को अंतिम अवसर प्रदान करते हुए फीस जमा कराने की अंतिम तिथि 30 सितंबर 2021 नियत की जाती है। ऐसे विद्यार्थियों को फीस ऑफलाइन मोड में जमा करवानी है। तो जो बच्चे पुनः प्रवेश जिन्होंने लिया है, पुनः प्रवेश का मतलब ये है कि कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने जैसे फर्स्ट ईयर कर दिया RU से और उसके बाद में शायद वो दो वर्षों का उन्होंने अंतराल ले लिया, शायद किसी का बीएसटीसी में हो गया, किसी का डिप्लोमा में हो गया, तो उन्होंने वो फर्स्ट ईयर करके छोड़ दी। अब दो साल बाद में अगर वो सेकेंड ईयर में एडमिशन लेते हैं, ठीक है कि नहीं, तो उसे Re-admission मानते हैं। तो अगर किसी ने Re-admission लिया है तो उन्हें समय दिया है फीस जमा करवाने का तीस सितंबर। तो ऐसे भी कोई अगर बच्चे हैं तो वो ऑफलाइन मोड में यानी यूनिवर्सिटी पहुंच करके फीस जमा कराएंगे, ठीक है। अब एक और बड़ी न्यूज़ आपको देना चाहूँगा, वो भी सुन लो क्या है। अब एक बड़ा अपडेट ये है कि बहुत से बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं कि सर हमें जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कहाँ पे जाना है, यानी हमारे पास में जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो तो यूनिवर्सिटी ने मांगा नहीं, तो क्या हमें यूनिवर्सिटी अभी जाना है क्या? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। जब तक 3rd cut off पूरी नहीं हो जाती, 3rd cut off जैसे ही क्लियर हो जाएगी तब आपको यूनिवर्सिटी में बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। क्लियर बात है ना? तो 3rd cut off जारी कब हो रही है? एक अक्टूबर को जारी हो रही है 3rd cut off, ठीक है ना, और उनको फीस जमा कराने का मौका मिलेगा। तो कुल मिला करके 10 अक्टूबर से, लगभग 10 अक्टूबर से दोस्तों आपकी कक्षाएं शुरू हो जाएगी। राजस्थान विश्वविद्यालय में महाराजा महारानी और Rajasthan college of commerce and Rajasthan college of arts के जितने भी कोर्सेज है उन सभी कोर्सेज की कक्षाएं लगभग 10 अक्टूबर से 15 अक्टूबर के बीच में प्रारंभ होने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि उस समय ही आपको वहाँ बुलाएंगे, क्लियर है। तो दोस्तों RU से रिलेटेड जितनी भी अपडेट है वो आप अगर चाहते हो तो आप Vijay Education and News के नाम से एक टेलीग्राम चैनल है, आप सर्च कर लेना Vijay Education and News. जैसे ही सर्च करोगे तो आपको अपना टेलीग्राम चैनल मिलेगा, उसे ज्वाइन कर लो। आपको सबसे पहले अपडेट मिलती है वहाँ पर हर एक एजुकेशनल फील्ड की। मुख्य तौर पर राजस्थान की जितनी भी यूनिवर्सिटी है उनमें नर्सिंग में, फार्मेसी में, ठीक है ना, इसके अलावा, इसके अलावा मैं डिप्लोमा कोर्सेज की बात करूं तो उनसे रिलेटेड भी अपडेट आपको सबसे पहले वहीं पे मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।